मिसल पाव महाराष्ट्र की बहुत ही फेमस डिश है और इसे बनाना भी उतना ही आसान है। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एकदम मिसल पाव की ऑथेंटिक और traditional recipe. Step by step बनाएंगे और एक बार आपने इसे घर पे बना लिया ना तो हर बार मिसल पाव आप घर पे ही बनाएंगे।
जब शादी के बाद पहली बार मैं पुणे आई थी और मैंने misal pav खाया था, मिसल नहीं मिसळ पाव, तो पहली बार लगा कि कितना तीखा होता है ये, लेकिन जब खाने के बाद वो टेस्ट जो था ना वो ऐसे जुबान पे बैठ गया और मुझे इसकी खाने की आदत पड़ गई। मतलब तीखा तो होता है बट एक बार आप खाएंगे ना तो आपको मज़ा ही आ जाएगा। तो यहाँ पे आज मैंने बनाया है misal pav, जिसमें मैंने पूरी थाली बनाई है। तो अभी मैं आपको दिखाती हूँ कि इसके साथ क्या-क्या रखते हैं। तो यहाँ पे ये Boiled matki है, ये फरसान है, और अगर आप तीखा खाते हैं तो उसके लिए तीखी वाली तरी भी है। साथ में ही हम आलू का मसाला रखेंगे, प्याज रख दें, दही।
इसे बनाने के लिए मैंने दो कप भिगोया हुआ मटकी लिया है। मटकी आपको किसी भी किराने की दुकान में मिल जाएगी, नहीं तो आप इसे अमेज़ॉन या फिर ऑनलाइन कहीं से भी ऑर्डर कर सकते हैं। तो यहाँ पे ना मटकी को मैंने रात भर पानी में भिगो के रखा था और उसके बाद सात से आठ घंटे के लिए मैंने सूती कपड़े में इसे बांध दिया, जिससे ये अंकुरित हो जाए। स्प्राउट यानी अंकुरित करना ऑप्शनल है। अब हम इसे उबाल लेंगे। तो उबालने के लिए आप चाहिए तो इसे कढ़ाई या पतीले में उबालें या फिर प्रेशर कुकर में, ये काम फटाफट हो जाता है। मतलब जो चीज़ है उसका इस्तेमाल तो करना चाहिए ना, तो प्रेशर कुकर में टाइम हमारा बचता है, इसीलिए मैंने इसे प्रेशर कुकर में डाल दिया। दो कप मटकी के लिए हम इसमें चार कप पानी डाल देंगे, आधी छोटी चम्मच हल्दी डाल दें और आधी छोटी चम्मच नमक डाल देंगे। हल्दी और नमक को मिला के हम इसे प्रेशर कुकर में दो सीटी आने तक उबाल लेंगे। जैसा कि मैंने बताया, ट्रेडिशनली हम इसे पतीले या फिर कढ़ाई में उबालते हैं, प्रेशर कुकर में नहीं उबालते हैं। मैं यहाँ पे ये फटाफट वाली रेसिपी दिखा रही हूँ जिससे आपका टाइम बचेगा। तो यहाँ पे गैस का फ्लेम हाई कर दें और हाई फ्लेम पे दो सीटी आने तक इसे पकने दें। दो से ज़्यादा सीटी नहीं लगानी है। जैसे ही दूसरी सीटी लगेगी गैस को बंद कर देंगे और प्रेशर कुकर को खुद से ठंडा हो जाने देंगे। जब प्रेशर कुकर का प्रेशर रिलीज़ हो जाएगा तब हम इसे सावधानी से खोलेंगे और यहाँ पे हम इसे एक बार चेक कर लेंगे। तो मटकी हमारी अच्छे से उबल गई है, ये आप देख सकते हैं। तब हम क्या करेंगे ना कि इसका पानी अलग और मटकी को अलग कर लेना है। इसी पानी से हम इसकी तरी बनाएंगे, तो इसीलिए मैंने पानी का इस्तेमाल ज़्यादा किया था। अब हम क्या करेंगे, इसे छान लेते हैं, मतलब मटकी को अलग कर लेते हैं और पानी को अलग कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने इसे स्ट्रेनर में निकाल लिया है, ये देखिए। मिसल पाव को हर जगह अलग-अलग तरीके से बनाया जाता है। मैंने कोशिश की है कि मैं ट्रेडिशनल रेसिपीज़ आपके साथ शेयर करूं जिससे आपको इजी हो बनाने में। तो यहाँ पे पानी और ये मटकी को मैं अलग रख देती हूँ। अब हम क्या करेंगे ना कि एक आलू का मसाला बनाएंगे। जी हाँ, आलू का मसाला बहुत जगह इस्तेमाल होता है। तो जैसे डोसे के लिए आलू का मसाला होता है ना, वैसे ही इसे बनाया जाता है। तो तेल में मैंने राई डाला है, हरी मिर्च डाला है, करी पत्ता डाला, इन तीनों को हल्का सा भून लेंगे। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे प्याज। तो यहाँ पे लंबाई में कटा हुआ आधा प्याज डाल दें और प्याज को भी दो मिनट के लिए भून लें। जैसे ही प्याज का कलर ब्राउन हो जाएगा हम इसमें डाल देंगे उबले हुए आलू। तो यहाँ पे तीन आलू मैंने पहले से उबाल के रखा था, छिलका निकाल दें और उसके बाद इसे हाथों से तोड़ के डाल दें। ऐसे कट करके नहीं डालना है, हाथों से तोड़ के ही डालें। तो जैसा कि मैंने बताया कि डोसे के लिए जो आलू का मसाला बनता है वैसे ही हमें इसे बना लेना है।
बहुत लोग इसमें हल्दी का इस्तेमाल नहीं करते हैं, मैं इसमें थोड़ा सा हल्दी डालती हूँ। स्वाद के अनुसार नमक डाल दें। हल्दी नहीं डालेंगे तो इसका कलर थोड़ा सा ऐसे ग्रीनिश आएगा, तो जैसा आपको पसंद है वैसा करें। मुझे हल्दी के बिना खाना ना थोड़ा अच्छा नहीं लगता, इसलिए मैं हल्दी हमेशा ऐड करती हूँ।
थोड़ा सा हम इसमें धनिया पत्ता डाल देंगे और इसे मिला देंगे।
तो यहाँ पे और मेरे यहाँ तो बोलते हैं कि हल्दी शुभ होता है, उसके बिना खाना बनता ही नहीं है। तो ये अपनी अपनी मान्यता है, मैं नहीं बोलूँगी कि आप इसमें हल्दी ऐड करें। अगर आपको अच्छा लगता है तो डालें हल्दी से, बस कलर का फ़र्क पड़ेगा, स्वाद में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो यहाँ पे हमने आलू का मसाला बना के तैयार कर लिया है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में, जहाँ पे हम मिसल के लिए मसाला बनाएंगे। ये मसाला रेडीमेड भी मिलता है मार्केट में और आप चाहिए तो इसे घर पे बना सकते हैं। तो इसके लिए तवे पे मैंने एक चम्मच जीरा ले लिया, एक चम्मच धनिया ले लिया, एक बड़ी इलायची डाल दी मैंने, दो छोटी इलायची। इसके साथ हम इसमें चार लवंग डाल देंगे, आठ से दस साबुत काली मिर्ची डाल दें और एक इंच के करीब आप इसमें दालचीनी डाल दें। इन मसालों को हम आठ से दस सेकंड के लिए ऐसे भून लेंगे। जैसे ही मसालों से अच्छी खुशबू आने लगेगी, हम इसमें डाल देंगे सफ़ेद तिल और खसखस। तो यहाँ पे ना पहले इसे अच्छे से सेक लिए, इसके बाद हम इसमें एक चम्मच ये सेसमे सीड्स यानी सफ़ेद तिल और एक चम्मच ये खसखस यानी पॉपी सीड्स डाल देंगे। इन सबको अच्छे से मिला दें। जैसे ही मसाले थोड़े से गर्म हो जाए और इनसे धुआं आने लगे, तभी हमें गैस को बंद करके इसे निकाल लेना है। बहुत ज़्यादा नहीं सेकना है इसे। ये देखिए, बस जैसे ही ये तिल वगैरह चटकने लगे वैसे ही हम इसे ऐसे निकाल लेंगे। तो यहाँ पे ना सूखे मसाले को अलग भूनना है और गीले मसाले को अलग। तो ये मसाला सूखा मसाला हो गया, इसे मैं अलग रख देती हूँ और तवे पे एक चम्मच के करीब तेल डाल देंगे। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा, हम इसमें तीन इंच अदरक, बारह से पंद्रह आप इसमें छिली हुई लहसुन डाल दें और लहसुन अदरक को थोड़ा सा भून लें। अब हम इसमें डाल देंगे तीन से चार बड़े चम्मच सूखा नारियल यानी खोबरा। इसके साथ हम आधा कप ऐसे लंबाई में कटा हुआ प्याज डाल देंगे और इसे भी ऐसे भून लेंगे। तो नारियल इसमें बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, अगर आपके पास सूखा नारियल नहीं है तो आप फ्रेश नारियल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ट्रेडिशनली प्याज को ऐसे डायरेक्ट फ्लेम पे सेक के छिलका निकाल के उसके बाद इस्तेमाल किया जाता है, मतलब उसका पेस्ट बनाया जाता है। तो या तो आप उसे ऐसे डायरेक्ट बैगन की तरह सेक ले, उसके बाद छिलका निकाल ले, या फिर लोहे के तवे पे अगर आप इसे भूनेंगे ना तो सेम टेस्ट आता है। ये देखिए प्याज हमारा जब डार्क ब्राउन हो जाए ना, गोल्डन ब्राउन नहीं, गोल्डन से एक लेयर ज़्यादा, ये देखिए ऐसा। तो यहाँ पे प्याज और हमने नारियल को अच्छे से भून लिया है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे थोड़ा ठंडा करके ग्राइंड कर लेंगे। तो जो हमने पहले सूखे मसाले भुने थे ना, उसे मैं मिक्सर जार में डाल देती हूँ। सारे मसालों को हमें साथ में ग्राइंड करना है। तो यहाँ पे ये सूखा वाला मसाला डाला, इसके बाद ये प्याज वाला जो हमने भुना वो डाल देंगे। इसके साथ हम डाल देंगे थोड़ा सा धनिया पत्ता। तो अगर डंठल है तो डंठल डालें, नहीं तो एक चौथाई कप धनिया पत्ता डाल दें। पानी डाल के हम इसका एक फ़ाइन पेस्ट बनाएंगे। ध्यान रहे नारियल की वजह से ये जल्दी से पिसेगा नहीं, इसीलिए आप इसे थोड़ा टाइम दे दे के मिक्सर चलाएं और पीस लें। इसके बाद ये देखिए, ये हमारा मिसल का मसाला जो है वो बन के तैयार है, ये आप देख सकते हैं। तब हम चलते हैं फाइनल प्रोसेस में, जहाँ पे हम बनाएंगे मिसल। तो उसके लिए एक पैन में चार चम्मच तेल गरम करें। वैसे तो तेल का इस्तेमाल ज़्यादा होता है, जितना ज़्यादा तेल डालेंगे ये दिखने में उतना ही अच्छा लगेगा।
तेल में मैंने राई डाला, हींग डाला, हरी मिर्च डाला, आधी छोटी चम्मच जीरा डाल देंगे और करी पत्ता डाल देंगे। इन सबको थोड़ा सा भून लें। इसके बाद या तो आप अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दें या फिर बारीक कटा हुआ अदरक और लहसुन डाल दें। तो यहाँ पे एक छोटी चम्मच मैंने बारीक कटी हुई अदरक और एक छोटी चम्मच बारीक कटी हुई लहसुन डाली है। इससे इसका टेस्ट ज़्यादा अच्छा आता है। ये इसमें ऑप्शनल है क्योंकि हमने मसाले में पीसा है तो ज़रूरी नहीं है कि आप इसमें डालें। अब हम इसमें आधा कप ऐसे बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे और प्याज को दो मिनट के लिए भून लेंगे। जैसे ही प्याज अच्छे से पक जाएगा हम इसमें डाल देंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और इसे ऐसे मिला देंगे। अब हम क्या करेंगे ना कि जो हमने मसाला पेस्ट बनाया है वो इसमें डाल देंगे। तो ये पूरा मसाला पेस्ट मैं इसे डाल देती हूँ। आप चाहिए तो इस मसाला पेस्ट को ऐसे बना के फ्रिज में रख सकते हैं और चार से पाँच दिन तक इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम इसमें डाल देंगे एक से डेढ़ बड़े चम्मच बैडगी लाल मिर्च या फिर नॉर्मल कश्मीरी लाल मिर्च भी आप डाल सकते हैं। दो बड़े चम्मच हम इसमें कांदा लहसुन मसाला डाल देंगे, ये मार्केट में आसानी से मिलता है। मसालों को अच्छे से मिला दें, ये देखिए। जैसे ही मसाला जो है वो अच्छे से मिक्स हो जाएगा, हम इसे क्या करेंगे, ढक के चार से पाँच मिनट तक धीमी आंच पे पकने देंगे। मसाले को जितने ज़्यादा अच्छे से पकाएँगे, आपकी मिसल उतनी ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। तो अब हम पैन को कवर कर देंगे और धीमी आंच पे चार से पाँच मिनट तक पकने देंगे। पाँच मिनट बाद पैन का ढक्कन हटाया मैंने। तो यहाँ पे मसाले को हमने अच्छे से भून लिया है, ये आप देख सकते हैं। तब हम इसमें डाल देंगे पानी। तो पानी हमें नॉर्मल पानी नहीं डालना है, जो हमने मटकी उबाला ना वही वाला पानी पहले डालना है। उसके बाद ज़रूरत के हिसाब से हम नॉर्मल पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ पे ये पूरा पानी डाल दिया मैंने। इसे अच्छे से मिला देंगे। गैस का फ्लेम हम मीडियम कर देंगे और तरी में उबाल आने का इंतज़ार करेंगे। आप चाहिए तो उबली हुई मटकी जो है वो भी पानी के साथ इसमें डाल सकते थे और 10 मिनट इसे पका लेंगे तो भी ये बन जाएगा। लेकिन दोनों का सर्विंग और जो पकाने का तरीका होता है वो अलग होता है। मैं आपको ट्रेडिशनल तरीका बता रही हूँ। तो यहाँ पे तरी हमारी अच्छे से उबल गई है, ये आप देख सकते हैं। तब हम इसे और भी पतला करेंगे। तो उसके लिए हम इसमें डालेंगे गर्म पानी। आप चाहिए तो यहाँ पे थोड़ा सा उबला हुआ मटकी इसमें ऐड कर सकते हैं। ये देखिए, पूरा मटकी मैंने नहीं डाला है, थोड़ा सा इसमें ऐसे मिक्स कर दिया। अब हम क्या करेंगे, गैस के दूसरे साइड जो मैंने पानी गर्म होने के लिए रखा है, उसे गर्म होने का इंतज़ार करेंगे। जब पानी गर्म हो जाएगा तब हम ये गर्म पानी इसमें डाल देंगे। दो कप के करीब आप इसमें पानी डाल दें। ध्यान रहे तरी जितनी पतली होगी उतना ही मज़ा आता है खाने में। स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे और इसे अच्छे से मिला देंगे। अब हम क्या करेंगे कि इसे ढक के धीमी आंच पे 10 मिनट आराम से पकाएँगे। तरी को जितने ज़्यादा अच्छे से पकाएँगे उसका टेस्ट उतना ही ज़्यादा अच्छा आएगा। तो यहाँ पे 10 मिनट हो चुके हैं और ये हमारी तरी जो है वो बन के तैयार है, ये आप देख सकते हैं। तेल जो है वो ऊपर ऐसे दिखने लगता है, जितना ज़्यादा अच्छे से भुनेंगे मसाला उतना ही अच्छा इसका कलर आता है। ये देखिए, misal pav हर जगह अलग अलग बनता है, मतलब कहीं बहुत ज़्यादा स्पाइसी बनता है, कहीं थोड़ा तीखा कम होता है। मैंने ये जो बनाया है ये एवरेज है, मतलब कोई भी खा सकता है। अगर आपको ज़्यादा तीखा खाना है तो इसकी अलग से ग्रेवी भी बना के आपको दिखाऊंगी। तो यहाँ पे गैस बंद करने से पहले हम इसमें डाल देंगे धनिया पत्ता और इसके बाद इसे अच्छे से मिला देंगे।
तो ये देखिए, जब भी आपको पार्टी वगैरह करनी है ना तो आप इस हिसाब से ऐसे बना सकते हैं, पतीले में रख दें और इसके बाद फटाफट उबला हुआ मटकी रख के और ऐसे डाल के सर्व करें, वो तो हम लास्ट में देखेंगे। तो ये हमारी तरी जो है वो बन के तैयार है। तो ये नॉर्मल तरी है जो सब कोई खा सकता है। अगर आपको तीखा ज़्यादा पसंद है तो उसका भी तरीका मैं आपको बताती हूँ। तो तीखी वाली ग्रेवी बनाने के लिए एक पैन में एक से दो चम्मच तेल गरम करें। इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। कश्मीरी या बैडगी कोई भी लाल मिर्च पाउडर आप इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। मिला दें इसमें। अब हम इसमें जो हमने तरी बनाई है वो डाल देंगे। तो यहाँ पे ये दो से तीन सर्विंग स्पून मैंने यहाँ पे ये तरी डाला, थोड़ा सा और डाल देती हूँ। तो अगर किसी को तीखा ज़्यादा पसंद है तो ये वाली तरी आप उसमें सर्व कर सकते हैं, या फिर इसका जो तड़का है वो आप ऐसे डायरेक्ट उस तरी में लगा दें तो उसका कलर और भी ज़्यादा अच्छा आएगा। थोड़ा सा मैंने नमक डाल दिया है। तो जब आप इसे सर्व करेंगे ना तो नॉर्मल वाला करें और थोड़ा सा ये स्पाइसी वाला अलग से रखें। तो उससे क्या होगा कि जिसको ज़्यादा तीखा खाना है वो ये मिक्स करके खा सकता है और जिसको कम तीखा खाना है वो उसमें बैलेंस कर लेगा। ये देखिए, आप चाहें ना तो इसके ऊपर ये तड़का लगा देंगे तो इसका कलर और भी ज़्यादा अच्छा आएगा, या फिर अगर आपको पूरा तीखा बनाना है तो। तब हम चलते हैं सर्विंग के प्रोसेस में। तो सर्व करने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे कि एक कटोरी में ये थोड़ा सा आलू का मसाला रखेंगे। इसके ऊपर रख देंगे हम ये उबला हुआ मटकी, इसे सूखी मटकी भी कहते हैं। तो यहाँ पे ये मटकी रखा मैंने। अब हम इसके ऊपर डाल देंगे फरसान, यानी कि ये जो मिक्सचर आता है ना, जैसे भुजिया और ये चनाचूर सबका मिक्स, यहाँ पे इसे फरसान बोलते हैं। तो यहाँ पे ये फरसान डाल देंगे और इसके ऊपर ये तरी डालेंगे। ये देखिए, है ना मज़ेदार लग रहा है। जितना ये लाल दिख रहा है उतना ये तीखा नहीं होता है। जैसा कि मैंने बताया कि अगर आपको तीखा पसंद है तो दूसरा वाला जो मैंने तड़का बनाया ना वो इसके ऊपर डालें या फिर उस तरीके साथ थोड़ा सा मिक्स करें इसे। मिसळ पाव की जो थाली होती है उसमें सारी चीज़ें जो हम इसमें डालते हैं ना वो सारी चीज़ें अलग से भी दी जाती है, ताकि अगर आपको ऐड करना है तो आप इसमें अपने हिसाब से क्वांटिटी एडजस्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे कटोरी में मैंने थोड़ा सा फरसान रखा, ये उबली हुई मटकी रखी, इसके साथ हम ये आलू का मसाला रख देंगे, साथ में ही थोड़ी सी दही रख दें। किसी किसी को तीखा नहीं जमता है या दही मिक्स करके खाने में मज़ा आता है। बारीक कटा हुआ प्याज और नींबू रख देंगे। थाली को कंप्लीट करने के लिए थोड़ा सा डेजर्ट भी रख दें, यानी कोई अपने मनपसंद की मिठाई रख दे। और इसके बाद ये जो तीखी वाली तरी हमने बनाई ना वो भी रख देंगे। तो यहाँ पे इस तरी को इसीलिए साइड में दिया जाता है कि अगर आपको तीखा ज़्यादा पसंद है तो आप इसे मिसल पाव के जो मिसल है उसमें मिक्स करें और अपने हिसाब से तीखा एडजस्ट कर सकते हैं। और इसके साथ हम रख देंगे पाव। पाव को आप चाहिए तो थोड़ा सेक भी सकते हैं, वैसे ट्रेडिशनल इसे सेका नहीं जाता है। तो ये हमारी महाराष्ट्र की बहुत ही फेमस मिसल पाव या मिसळ पाव की जो थाली है वो बन के तैयार है। ज़्यादा मेहनत नहीं है बनाने में, टेस्ट इसका बहुत अमेजिंग आता है और एकदम ये थाली खा के ना दिल ही खुश हो जाएगा। अगर आपने कभी इस रेसिपी को नहीं ट्राई किया है या नहीं बनाया है तो आप इसे एक बार ज़रूर बनाएं। मटकी अगर आपके रीजन में नहीं मिलता है तो आप इसे ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं। तो दिखने में ये थाली जितनी कलरफुल लगती है, जितनी टेम्पटिंग लगती है, खाने में उतना ही मज़ेदार लगता है। और अगर आपको तीखा खाना पसंद है ना तो ये रेसिपी तो आपके लिए मस्ट रही है। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की ये थाली की रेसिपी आपको पसंद आएगी।
तो ये थाली आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये थाली आपको बहुत पसंद आने वाली है।